Ukraine में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए भारत सरकार ने अपने अभियान को तेज कर दिया है। अब छात्रों की सुरक्षित वापसी के लिए चार केंद्रीय मंत्री Ukraine के पड़ोसी देशों में जाएंगे। इनमें केंद्रीय मंत्री Hardeep Singh Puri, Jyotiraditya Scindia, general VK Singh और Kiren Rijiju शामिल हैं। India Today की रिपोर्टर Paulomi Saha के मुताबिक इन सभी मंत्रियों को भारत का विशेष दूत बनाकर भेजा जाएगा। ये मंत्री Ukraine से भारतीयों की निकासी अभियान में मदद करेंगे। सोमवार सुबह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Ukraine संकट पर एक उच्च स्तरीय बैठक की, जिसमें यह फैसला लिया गया। भारत सरकार ने Ukraine से भारतीयों को वापस लाने के अभियान को ऑपरेशन गंगा नाम दिया है। Paulomi Saha के मुताबिक केंद्रीय मंत्री Hardeep Singh Puri हंगरी जाएंगे, वहीं Jyotiraditya Scindia रोमानिया और मोल्दोवा के जरिए आने वाले भारतीयों का प्रबंधन देखेंगे। Kiren Rijiju स्लोवाकिया जाएंगे। इसके अलावा General VK Singh को पोलैंड में निकासी अभियान को देखने की जिम्मेदारी दी गई है। पीएम नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई बैठक में आज विदेश मंत्री एस जयशंकर, विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल और दूसरे मंत्री भी शामिल थे। Ukraine संकट पर पिछले 24 घंटे के भीतर भारत सरकार ने ये दूसरी बड़ी बैठक की है। इससे पहले रविवार 27 फरवरी को एक हाई लेवल मीटिंग हुई थी। इसमें पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा था कि Ukraine से भारतीय छात्रों को सुरक्षित निकालना देश की प्राथमिकता है। ऑपरेशन गंगा अभियान में अब निजी एयरलाइंस स्पाइस जेट और इंडिगो भी जुड़ गए हैं। मिली जानकारी के मुताबिक स्पाइस जेट की फ्लाइट्स का संचालन हंगरी से होगा। बता दें कि अभी तक इस अभियान में सिर्फ एयर इंडिया के विशेष विमानों का ही इस्तेमाल हो रहा था। एयरलाइंस कंपनी इंडिगो ने खुद भी भारतीयों को वापस लाने के बारे में जानकारी दी है। एएनआई के मुताबिक इंडिगो ने बताया, भारत सरकार के ऑपरेशन गंगा के अभियान के तहत भारतीयों की सुरक्षित वापसी के लिए इंडिगो की दो फ्लाइट्स रवाना होंगी। इनमें से एक फ्लाइट दिल्ली से रोमानिया के बुखारेस्ट और दूसरी फ्लाइट बुडापेस्ट के लिए रवाना होगी। उधर भारतीय विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन ने सोमवार 28 फरवरी को एक ट्वीट कर बताया कि हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट से छठवीं ऑपरेशन गंगा फ्लाइट दिल्ली लौटी है। इसमें कुल 240 भारतीयों को वापस लाया गया है। इससे कुछ घंटे पहले विदेश मंत्री एस जयशंकर ने अपने एक ट्वीट में बुखारेस्ट से एक फ्लाइट के आने की जानकारी दी थी। उन्होंने इस ट्वीट में लिखा था कि भारतीयों को स्वदेश वापस लाने की दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं। पांचवी ऑपरेशन गंगा फ्लाइट दो सौ उनचास भारतीय नागरिकों को लेकर रोमानिया की राजधानी बुखारेस्ट से दिल्ली के लिए रवाना हुई। भारतीय विदेश मंत्रालय ने Ukraine में फंसे भारतीयों की मदद के लिए एक अलग ट्विटर हैंडल भी शुरू किया है। इसका नाम है ऑपरेशन गंगा हेल्पलाइन। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने रविवार को कहा कि लोग अपने सभी सवालों को इस ट्विटर हैंडल के जरिए बता सकते हैं। आपके लिए ये खबर लिखी थी हमारे साथी साकेत ने। कैमरे के पीछे हैं विजय, मैं हूं सौरभ। देखते रहिए The Lallantop.